नमस्कार दोस्तों आज के business idea में हम लोग यह जानेंगे कि कॉम फाउंडेशन यूनीट बिजनस क्या होता है। कॉम फाउंडेशन यूनीट हम किसे कहते हैं और इसे start कैसे किया जाया और इसके लिए क्या क्या government schemes हैं यह सारी बाते हम इस वीडियो में जा देंगे। सबसे पहले दोस्तों कॉम फाउंडेशन यूनीट का मतलब होता है simply कि आप honey यानि कि सहद के उत्पादन का वैपार सहद के उत्पादन का business को या फिर उसके लिए जो materials उसके लिए जो infrastructure और जो equipment लगते हैं उसको compoundation unit का जाता है तो दोस्तों इस business को आप start कर सकते हैं अपने जीवन में इसे एक बहतर रूप दे सकते हैं और इस business से अपने जीवन को चला सकते हैं सबसे पहले दोस्तों आप यह जान लेजे कि इस business को start करने के लिए आपको करीबन 3 लाग का लागत लगे लेकिन घबराने की बात नहीं है मैं आपको आपी बताऊंगा कि कैसे आपको यह cost सरकार के द्वारा कहीं से scheme से जिसके द्वारा आपको loan मिल जाएगा तो 17 लाग की आपको cost लगेगी उसके बाद आप इससे सारा कुछ infrastructure और जो भी उसका wax machine है तोटल चीज आप इससे एक जगा पर collect कर सकते हैं उससे establish कर सकते हैं उसके बाद आपको चार लाख रुपे की income होगी आसानी से मतलब आप कह सकता हूं कि मैं एक लाख के आसपास का income आपको जब आप production करेंगे जब आप produce करेंगे इस टार्ट कर लेंगे बिजनस जब रंग करने लगेंगे तो एक लाख क्या आपको मुनाफ़ा मिलना सुरू हो जाएगा अब इस बिजनस को start करने के लिए आप चाहेंगे तो खुद से भी start कर सकते हैं अपने पैसे से भी लेकिन आप चाहेंगे तो भारत सरकार या फिर यूग है कि केंट सरकार कई सारी स्कीम्स निकारे हुए जैसे कि पहले स्कीम है प्रधान मंतरी रोजगार योजना के तहत आपको 90% की लोन दे रही है भारत सरकार प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी इस तरह के बिजनस को बढ़ावा देने के लिए कई बार मंच पर कई मंच पर अपनी बातों को साजा किया है उन्होंने बताया कि इस वेपार को भारत के आमना क्रिक करें और उससे वो स्वालंबी बने आत्म निर्वर बने तो आपको 90% की लोन भारत सरकार के द्वारा PMEZP या फिर प्रधान मंतरी रोजगार यूजना के तहरत आपको असानी से मि किसी भी बैंक से तो इस तरह सब इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं सिंपल यह बिजनस एकस्पार्ट की साथ हम फिर मिलेंगे इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत